नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बहुत अच्छी हूँ और आप लोगों के दुआ के वजह से ही हुआ है। अब थोड़ा थोड़ा ठीक हो रही हूँ और आशा करती हूँ बहुत जल्दी आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे वीडियोस ला पाऊँगी। आज की वीडियो बहुत खास है। काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा था कि दीदी जब आप पूजा नहीं कर पाती है तब घर पर पूजा कैसे होती है। तो देखिए, कुछ चीज़ें मैं आपको दिखा रही हूँ और कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊँगी, तो ध्यान से वीडियो को देखना, आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगा। अभी मेरे पेरेंट्स आए हुए हैं तो घर का जो मॉर्निंग का पूजा है इस समय मम्मी कर लेती है। तो मम्मी हमारे सभी भगवान को धीरे धीरे एक एक करके स्नान करवाती है, स्नान ड्रेस पहनाती है और धूप दीप इत्यादि सभी चीज़ें जैसे मैं करती हूँ वो अपने हिसाब से उसी तरह से कर लेते हैं। अगर आपके घर में पूजा के लिए घर में कोई भी नहीं है तो जैसे मम्मी लोग हो रहते हैं ना तो उनको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो खुद ही कर लेते हैं। लेकिन अगर आपके घर में ऐसा कोई नहीं है, लाइक छोटे बच्चे हैं या हस्बैंड है, तो आप कम से कम गोपाल जी का स्नान उनसे करवा लीजिए, क्योंकि गोपाल जी का डेली स्नान होता है। वैसे तो अगर शिवलिंग है और शालिग्राम जी है तो उनकी भी स्नान डेली होना चाहिए, लेकिन कभी-कभी सिचुएशन ऐसा होता है कि मंदिर में सभी भगवान का पूजन नहीं हो पाती है। ऐसे में आप उनसे खाली गोपाल जी का भोग का व्यवस्था कर लीजिए। भोग के बारे में भी मैंने आपको आगे चल के ना कुछ अलग से टिप्स और ट्रिक्स देने वाली हूँ, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा होंगे। मेरी बेटी इस समय पूजा कर लेती है, लेकिन सुबह सुबह उसका स्कूल भी रहता है और अगर मम्मी जब नहीं रहती है, जैसे मम्मी तो थोड़े दिन के लिए आई है, जब नहीं रहती है तब मेरी बेटी सुबह सुबह गोपाल जी और राधा रानी का स्नान करवा लेते हैं और एक लोटा में थोड़ा सा जल और गंगा जल मिक्स करके लेती है, उसमें फूलों से भगवान को जल का छींटा लगाते हुए भावना का जो स्नान होता है वो स्नान करवा लेती है। तो इसी तरह से मंदिर का सभी भगवान का स्नान हो जाता है। स्नान जल जो होता है ये पौधे में ही हम लोग नॉर्मली डाल देते हैं और अगर शिव जी की भी स्नान हुआ है तो वो तुलसी में कभी ना डालें, इस बात का ध्यान रखें। अब देखिए, कुछ भोग प्रसाद इस तरह से बना के रखते हैं जो कि गोपाल जी को भोग लगाने में बहुत ईजी होती है। कुछ नमकीन, कुछ लड्डू वगैरह, ये सब चीज़ें अगर आप बना के रख देते हैं, जैसे आपको पता है कि आप आगे चल के आ, किस डेट से कब से आप पूजा नहीं कर पाएंगे, अगर आपको ये पता है तो आप उससे पहले ही थोड़ा सा भोग वगैरह बना के दीजिए ताकि बच्चे या बड़े घर के कोई भी मेम्बर आराम से भगवान को भोग लगा पाए। भोग में आप क्या-क्या बना सकते हैं, ये भी एक क्वेश्चन है। तो देखिए, सबसे पहले घर में तो फल रख के रख दीजिए। फल का भोग बहुत सात्विक होता है, अच्छा भी होता है और घर में भी फल खाना बहुत अच्छा रहता है। तो भगवान को भोग भी लगाना हो जाता है और हमारा भी थोड़ा स्वास्थ्य का ख्याल रखना हो जाता है। और इसके अलावा जो है ना, आप बहुत तरह का सूखा पकवान बना के रख सकते हैं। जैसे सबसे बड़ी बात है फल, और अगर हो सकता है, देखिए मैं सबके लिए नहीं कह रही हूँ, सब लोग बोलेंगे दीदी हमारे पास इतने पैसे नहीं होते हैं, लेकिन अगर संभव है तो खजूर वगैरह लेके आके रखिए। डॉक्टर ने भी मुझे प्रेस्क्राइब किया है कि खजूर वगैरह खाइए, तो वो अगर गोपाल जी का प्रसाद स्वरूप में खाती हूँ तो बहुत अच्छा होता है। मुझे ऐसा लगता है कि ये गोपाल जी को चढ़ाने के बाद जब मैं खाती हूँ तो उसका गुण काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप जो है ना थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स वगैरह लेके रख सकते हैं।
अब देखिए मम्मी बहुत अच्छे से पूजा कर लिया, अब घंटी वगैरह भी बजा देंगे, दिया धूप वगैरह कर लेते हैं। मंदिर में एक बात का ध्यान रखें कि सिचुएशन जैसे भी हो, घर के किसी भी मेंबर से आप थोड़ा सा बात करके धूप और दीप कम से कम कर लीजिए। अगर कुछ भी नहीं हो पाता है तो धूप दीप कर लीजिए और थोड़ा सा जो भी सूखा खाना या सूखा भोग वगैरह आप बना के रखे हो या फल वगैरह है, कुछ भोग चढ़ा दीजिए। मंदिर को उपवास नहीं रखा जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें। एकदम से अकेले अगर हो तो फिर देखो मैं ऐसा स्वास्थ्य सबसे आगे होता है, तो अपने हेल्थ का पहले ख्याल रखो। लेकिन अगर कोई घर पर है तो इन बातों से आपका जो है ना मन को तसल्ली मिलेगी, अच्छा रहेगा। अब देखो नारियल को अच्छी तरह से हमने यहाँ पे कोड़ लिया है और आप पीस भी सकते हो, नारियल निकालने वाला भी आता है नारियल वाला, तो उससे भी कर सकते हो। थोड़ा सा इलायची वगैरह डाल दीजिए और गुड़ से बहुत अच्छी तरह से पकाया जाता है इसको। इसी तरह से अगर आप गुड़ से बनाओगे, ये चीनी से भी बनता है, लेकिन अगर गुड़ से बनाओगे तो इनका लाइफ बहुत ज़्यादा होता है। चीनी से जबकि ये छः सात दिन में ख़राब होने लगती है और ठंडे का समय है तो हो सकता है थोड़ा और ज़्यादा दिन चल जाए या फ्रिज में रखना पड़ेगा। अब फ्रिज में बहुत तरह का चीज़ें रहती है, आप सभी को पता है। फ्रिज में कोई बचा हुआ खाना भी हम रख लेते हैं, तो मैं नॉर्मली फ्रिज में भगवान का सामान नहीं रखती हूँ। तो इसी तरह से देखिए गुड़ का नारियल का लड्डू आप बना के रखिए, पंद्रह बीस दिन आराम से चल जाता है। तो आप दो दो करके लड्डू निकाल निकाल के भगवान को दे सकते हैं। बेसन का इस तरह से बूंदी आप बना के रख सकते हैं। अब ये बूंदी आप चाहे तो नमक का या बिना नमक का भी बना सकते हैं। बिना नमक का अगर बनाएंगे तो इसमें थोड़ा सा चीनी का रस बनाते हैं हम, उसमें अच्छी तरह से पकाते हैं और बेसन का बूंदी की तरह ही रख सकते हैं। सूखा बूंदी भी भगवान के यहाँ पे अगर आप कांच के जार में रखिए, एक एक मैं वो बोलना भूल गई, कांच के जार में रखिए, ठीक है, वो ज़्यादा दिन तक लाइफ लॉन्ग होता है। और जो प्लास्टिक में रखेंगे तो ख़राब होने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है। तो मैं अपने ज़िंदगी के कुछ एक्सपीरियंस से ये चीज़ें आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। I hope ये चीज़ें आपके लिए भी हेल्पफुल रहेगा, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इस तरह का आप चाहे तो थोड़ी सी लड्डू भी बनाकर रख सकते हैं। जैसे आने वाली कोई त्यौहार है और आप, आपको पता है कि आप चार पाँच दिन के लिए कुछ नहीं कर पाएंगे, तो आप पहले ही जो है ना इस तरह से लड्डू वगैरह बना लीजिए। थोड़ा सा नारियल के लड्डू बना सकते हैं, तिल के लड्डू बना सकते हैं, बेसन के लड्डू बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें पंद्रह बीस दिन आराम से चल जाते हैं। कुछ नहीं तो अगर सात दस दिन भी चल गया तभी भी आपका काम बन जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक ही चीज़ से दो चीज़ हमने बना लिया, थोड़ी सी बूंदी भी बना लिया, थोड़ा सा लड्डू भी बना लिया। इसके अलावा देखिए अब ना अभी मम्मी आई हुई है तो मम्मी ये सारे चीज़ें कर रही है, क्योंकि मेरा वो प्रॉब्लम नहीं है चार दिन या पाँच दिन का, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही बीमार हो गई हूँ बीच में, डॉक्टर ने पूरा रेस्ट के लिए कहा है। और इसको कहते हैं आटे का ठेकुआ, तो ये भी आप बना के रख सकते हैं।
एक पहेली जिंदगी की बूझो तो जाने।
यहाँ पे देखिए नमकीन बनाया है, हमारे यहाँ पे ना काटा निमकी बोलते हैं इसको। काटा निमकी मतलब मैदे से ये बनता है और इसमें नमक वगैरह डाल के और घी का मोयान दे के बहुत अच्छी तरह से बना के बनाया जाता है और काफ़ी अच्छा लगता है ये ना। शाम को चाय के साथ खाने में भी अच्छा लगता है, अपने लिए भी बना सकते हैं, बच्चों के लिए भी बना सकते हैं और गोपाल जी के लिए भी थोड़ा सा अलग से, जैसे मैंने जो भी बनाया ना थोड़ा उनके लिए अलग से मैंने बर्तन रखा है। बर्तन मतलब अलग से कांच का बॉटल्स वगैरह रखा है। आप लोगों ने देखा होगा ऑर्गेनाइजेशन वीडियोस में भी मैंने आप सभी से शेयर करती हूँ, तो उसमें भर के मैं अलग से सबसे पहले गोपाल जी के लिए निकाल देती हूँ, ठीक है। उसके बाद जो भी बनता है वो फिर घर के, देखो बच्चे हैं तो बच्चों को तो चाहिए ही, वो भगवान को कब भोग लगेगा तब हमें मिलेगा, इसके इंतज़ार बच्चे कभी नहीं करते हैं। तो ये एक सच्चाई है, ये हमें मान लेना चाहिए कि बच्चों को मन करता है तो उनके लिए भी हमें अलग से रखना चाहिए। और ये हो गया मेरा सुबह का पूजा, मैंने बता दिया आपको कैसे हो रहा है, और शाम का भी मैंने जो भोग वगैरह भी बता दिया है। अब जो मैं बता रही हूँ वो है रात को भगवान को सुलाने के लिए जो प्रोसेस होती है, ठीक है। तो देखिए इसमें ना, इसी में जो है ना वो रहता है, कांच का बॉटल में ही रख, रखती हूँ। तो ये जो है ना एक एक करके मम्मी कुछ बना रही है और बेटी उसमें डाल डाल के फिर से रख दे रही है। रात को गोपाल जी के सुलाने के काम बेटी कर देती है, क्योंकि इस समय उसको थोड़ा समय मिल जाता है और होमवर्क वगैरह भी हो जाता है। हम लोग जल जो ना खाना पीना भी जल्दी कर लेते हैं, डिनर भी जल्दी कर लेते हैं। गोपाल जी का भी दूध पी के आराम से सो जाते हैं। तो बेटी जो है रात का सो जा सुला देते हैं भगवान को। तो इस तरह से अगर थोड़ा सा मिल बांट के काम कर ले, कोई कुछ कर लेते हैं, कोई कुछ कर लेते हैं, थोड़ा सा प्लानिंग के साथ कर लेते हैं ना, तो चीज़ें हो जाता है। हाँ, इतना जब आप स्वस्थ रहते हो, जब आप अच्छे रहते हो तब अलग तरीके से होता है, जब आप स्वस्थ नहीं रहते हो तो अलग तरीके से होता है, लेकिन हो जाता है। ऐसा नहीं होता है कि बिल्कुल आपका चीज़ें सूना पड़ा है, उसमें जाले पड़ रही है और आप बीमार पड़े हो, चीज़ें हो नहीं रहा है, ये नहीं होता है। तो आज के वीडियो आप लोगों को कैसे लगा ज़रूर बताना, अच्छा लगा तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखना। राधे राधे।